दिल्ले वधानसभा चुनाव में आपने प्रचंड बहुमत से जीत हासिल की है अर्विंद केजरिवाल के नेत्रत्व में पाड़ी ने 70 में से 62 सीटों पर जीत दर्च की है केजरिवाल ने नई दिल्ले वधानसभा सीट से 20,000 से अधिक वोटों से जीत हासिल की 16 फरवरी को वे राम लीला मैदान में मुख्य मंत्री पद की शपत लेंगे शपत समहरों में कोई बड़ा चहरा शामिल नहीं होगा लेकिन केजरिवाल का एक खास महमान मीडिया में चा गया है इस खास महमान को देखने के लिए सभी आतुर नज़र आ रहे हैं गौर तलब है कि चनाव परिनाम के दिन बेबी मफलर मैन ने आपकी जीत पर खूब जश्न मनाया था बेबी मफलर मैन अरविंद केजरिवाल के शपत ग्रहन समहरों में शामिल होगा इस बात की जानकारी आपके अधिकारिक ट्विटर हैंडर से दी गई है लाल रंगे स्वेडर, मफलर और चश्मी में अरविंद केजरिवाल के लुक में सबको आकशित करने वाले इस बच्चे का नाम अव्यान तॉमर है मयूर विहार के दहने वाले राहुल तॉमर के बेटे अव्यान की उम्र एक साल है केजरिवाल के लुक में दिखे इस बच्चे को लोग सोशल मीडिया पर बेबी मफलर मैं जूनियर केजरिवाल छोटा केजरिवाल जैसे कई नामों से बुला रहे हैं ये बच्चा इन दिनों सोशल मीडिया पर चाया हुआ है दिल्ली चुनाव में जीत के बाल अरविंद केजरिवाल अव्यान से मिलने भी पहुचे थे केजरिवाल लगतार तीसरी बार दिल्ली के सीएम बनेंगे आम आदमी पार्टी के सभी बड़े चहरे चुनाव जीत कर आये हैं और अब कैबिनेट में कौन से नए चहरे शामिल होंगे ये देखने लायक होगा दिल्ली विधासभा चुनावों में आम आदमी पार्टी ने 62 सीटों पर जीत हासल की पार्टी ने पिछले चुनावों में 63 सीटों पर जीत हासल की थी इस चनाव में विपक्षी दल, BJP और कॉंग्रेस कोई खास कमाल नहीं कर सकी